हेलो दोस्तों, welcome to my another new video. अगर आपके पास कुछ इस टाइप का जो 2.5 इंचेस वाला पुराना SSD या फिर हार्ड डिस्क है और इसको आप एक एक्सटर्नल हार्ड डिस्क या फिर SSD में कन्वर्ट करना चाहते हो और अपने लैपटॉप या फिर डेस्कटॉप के साथ या फिर आपके मोबाइल डिवाइस के साथ कनेक्ट करना चाहते हो, तो इसके लिए आप यूज़ कर सकते हो कुछ इस टाइप का एक enclosure, जिसमें आप SSD या फिर हार्ड डिस्क को यूज़ कर सकते हो और इससे जो आपका जो internal SSD या हार्ड डिस्क है इसको आप एज ए एक्सटर्नल डिवाइस की तरफ यूज़ कर सकते हो। तो चलिए करते हैं इसको अनबॉक्स, देखते हैं जो enclosure है कैसा है, इसमें क्या-क्या फीचर्स है और इसको आप कैसे यूज़ कर सकते हो। तो बिना किसी तरीके चलिए स्टार्ट करते हैं आज के इस वीडियो को। तो इस टाइप का जो enclosure होता है इसको आप फ्लिपकार्ट या फिर अमेजोन से परचेज कर सकते हो। और इस टाइप का जो enclosure होता है इसमें आप 2.5 इंचेस का कोई भी हार्ड डिस्क या फिर SSD को यूज़ कर सकते हो। और ये जो पार्टिकुलर मॉडल मैं Review करने वाला हूँ इसमें दिया गया है USB type C port। तो अगर आप इस टाइप के enclosure को परचेज करना चाहते हो तो इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक मिल जाएगा। तो चलिए करते हैं इसको अनबॉक्स और देखते हैं बॉक्स के अंदर क्या-क्या चीज़ें दिया गया है। तो ये है इसका बॉक्स पैकिंग। जैसे कि आप देख सकते हो बॉक्स पैकिंग काफ़ी सिंपल सा है, यहाँ पर आपको जो पैकेजिंग है उतना कुछ खास नहीं है। और इस टाइप का जो enclosure होता है ये जेनरिक टाइप का होता है, तो ये कोई भी ब्रांड का हो सकता है। तो यहाँ पर जो ब्रांड नेम है वो है SMACC और यहाँ पर मैक्सिमम चार टेराबाइट तक आप इसमें जो स्टोरेज है इसको यूज़ कर सकते हो। और इसमें USB 3.1 type C दिया गया है। तो चलिए बॉक्स को ओपन करते हैं, देखते हैं बॉक्स के अंदर क्या-क्या चीज़ें दिया गया है। तो बॉक्स के अंदर दिया गया है कुछ इस टाइप का एक enclosure और इसी के साथ दिया गया है एक USB A to type C cable। तो अभी हम देख लेते हैं जो enclosure बॉक्स है ये दिखता कैसा है। तो आप देख सकते हो कि जो पूरा केसिंग है ये ट्रांसपेरेंट है, जिससे अंदर का जो भी हार्ड डिस्क या फिर SSD है आप इसको बाहर से ही देख सकते हो, जो कि दिखने में काफ़ी कूल लगेगा। और इसका जो बिल्ड क्वालिटी है बिल्कुल हार्ड, यहाँ पर जो प्लास्टिक होता है उसको यूज़ किया गया है। और बॉक्स के अंदर आपको कुछ इस टाइप का पीसीबी देखने को मिलता है, जो कि बाहर से ही आप जो कंपोनेंट है इसको इजीली देख सकते हो। अभी इस टाइप का जो enclosure होता है ये टूललेस होता है, मतलब इसमें आपको कोई भी अलग से स्क्रू ड्राइवर की ज़रूरत नहीं होगा, आप इसको बड़ी ही आसानी से ओपन कर सकते हो। तो इसके लिए आपको कुछ ऐसे इसको पकड़ना होगा और पीछे स्लाइड करना होगा, तो कुछ ऐसे ये ओपन हो जाएगा। तो अभी मेरे पास क्रूशियल का 500 जीबी का एक SSD है जो कि साटा टाइप का होता है, तो इसको मैं इसमें यूज़ करने वाला हूँ। तो इसके लिए आपको जो पिन्स है इसका लेआउट देखना होगा। तो जो इसका टोटल कनेक्टर है इसमें आपको दो टाइप का कनेक्टर देखने को मिलेगा, एक बड़ा वाला एक छोटा वाला। तो इसके साथ आपको अलाइन करना होगा SSD के कनेक्टर के साथ। उसके बाद आप इसको ऐसे इसको स्लाइड कर सकते हो अंदर और इसके बाद पीछे से आपको पुश करना होगा और इसके बाद इसके अंदर ये अच्छे से फिट हो जाएगा। अभी हम जो बॉक्स का लीड है इसको भी हम क्लोज़ कर देंगे। तो कुछ ऐसे आपको इसको स्लाइड इन करना होगा, उसके बाद इसका जो लॉक है ये लग जाएगा और कुछ ऐसे ये क्लोज़ हो जाएगा।
और क्लोज हो जाने के बाद कुछ इस टाइप का दिखता है और बाहर से ही आप जो पूरा SSD है इसको देख सकते हो, जो कि दिखने में मुझे काफ़ी अच्छा लग रहा है। तो साइड में यहाँ पर एक पोर्ट देखने को मिलता है जो कि टाइप सी पोर्ट है। तो इस पर जो केबल दिया गया है उसका टाइप सी मैं यहाँ पर कनेक्ट कर रहा हूँ। और उसके बाद जो मेरा डेस्कटॉप है इसमें जो USB 3.0 पोर्ट है इसमें मैं जो USB है इसको लगा देता हूँ। तो देख सकते हो आप यहाँ पर एक ब्लू कलर का एलईडी यहाँ पर इंडिकेटर दिया गया है। तो चलिए अभी हम चलते हैं कंप्यूटर स्क्रीन पर और देखते हैं कि आप इसको कैसे सेटअप कर सकते हो और इसका स्पीड कैसा है। तो अभी जो SSD है मेरे डेस्कटॉप के साथ कनेक्टेड है। तो यहाँ पर मैं दिस पीसी को ओपन कर लेता हूँ। तो यहाँ पर आप देख सकते हो जो SSD है यहाँ पर डिटेक्ट नहीं हो रहा है। तो अगर आपके साथ भी ऐसा हो रहा है तो सबसे पहले आपको जो विंडोज़ आइकॉन है इसके ऊपर राइट क्लिक करना होगा और, और उसके बाद सिलेक्ट करना होगा डिस्क मैनेजमेंट को। इसके बाद आपको नीचे स्क्रॉल करना होगा और यहाँ पर आप देख सकते हो जो डिस्क थ्री है यहाँ पर जो स्टोरेज है वो 465.75 जीबी का है, मतलब हमारा जो SSD है यहाँ पर दिखाई दे रहा है, लेकिन ये जो डिस्क है अभी अनएलोकेटेड है। तो इसके ऊपर आपको राइट क्लिक करना होगा और इसके बाद क्लिक करना होगा न्यू सिंपल वॉल्यूम पे। इसके बाद आपको नेक्स्ट दबाना है और उसके बाद फिर से नेक्स्ट दबाना है। इसके बाद आपको जो असाइन ड्राइव लेटर है इसको आप यहाँ पर असाइन कर सकते हो। तो यहाँ पर मैं एस सिलेक्ट कर लेता हूँ। इसके बाद आपको नेक्स्ट दबाना होगा। लेकिन यहाँ पर जो फाइल सिस्टम है इसको मैं एक्सफैट कर रहा हूँ क्योंकि मैं इसको मेरे विंडोज़ के साथ साथ मैक डिवाइस में भी यूज़ करने वाला हूँ और मैक में एन टी एफ एस सपोर्टेड नहीं है। इसकी वजह से मैं यहाँ पर एक्सफैट को सिलेक्ट कर लेता हूँ और उसके बाद आपको नेक्स्ट दबाना होगा। और अभी ये फॉर्मेट हो चुका है। तो अभी मैं आपको दिस पीसी में जाके दिखा देता हूँ कि जैसे आप देख सकते हो SSD है यहाँ पर डिटेक्ट हो रहा है। तो अभी मैं कोई भी फाइल को कॉपी पेस्ट करके आपको दिखा देता हूँ कि इसका जो स्पीड है कैसा है। तो यहाँ पर देख सकते हो लगभग सात जी बी का एक फ़ाइल है और इसका जो स्पीड यहाँ पर दिखाई दे रहा है वो लगभग 200 मेगाबाइट पर सेकेंड का यहाँ पर स्पीड दिखाई दे रहा है और अभी ये 230 पे ऊपर चला गया है। तो यहाँ पर जो स्पीड है काफ़ी सही है और लगभग आपको 30 से 40 सेकंड के अंदर जो सात जी बी का फाइल है वो यहाँ पर ट्रांसफ़र हो चुका है। तो अभी मैं डिस्क मार्ट पे भी आपको इसका जो स्टोरेज स्पीड है दिखा देता हूँ। तो जैसे कि आप देख सकते हो इसका जो रीड स्पीड और राइट स्पीड है वो लगभग 430 मेगाबाइट पर सेकेंड का है, जो कि काफ़ी सही है। तो आपने देखा जो इस टाइप का enclosure है इसके हेल्प से आप कैसे आपका पुराना SSD या फिर हार्ड डिस्क को पोर्टेबल बना सकते हो और ये दिखने में काफ़ी अच्छा लग रहा है, लेकिन इसका जो साइज़ है वो मार्केट में मिलने वाला कोई भी portable SSD से थोड़ा सा बड़ा है। तो साइज़ कंपैरिजन के लिए मेरे पास एक हार्ड डिस्क है, पोर्टेबल हार्ड डिस्क। तो आप देख सकते हो इसका जो साइज़ है वो लगभग एक पोर्टेबल हार्ड डिस्क जैसा ही दिखने को मिलता है, लेकिन इसका जो वेट है काफ़ी कम है क्योंकि मैं इसमें SSD यूज़ कर रहा हूँ।
बिल्ड क्वालिटी की बात करें तो इसका जो बिल्ड क्वालिटी है ये ठीक ठाक क्वालिटी का है। तो अगर आप खरीदना चाहते हो इस टाइप का एनक्लोज़र तो डेफिनेटली आप परचेस कर सकते हो। यहाँ पर दो टाइप का ऑप्शन देखने को मिलता है, एक है यूएसबी वाला और एक है टाइप सी वाला। तो आप अपने चॉइस के हिसाब से कोई भी मॉडल के लिए जा सकते हो। ओवरऑल जो क्वालिटी है मुझे काफ़ी सही लगा है। तो अगर आप परचेस करना चाहते हो तो इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक मिल जाएगा। तो बस आज के लिए सिर्फ इतना ही। आई होप आज का वीडियो आप लोगों को अच्छा लगा होगा। अगर आपके मन में कोई भी क्वेश्चन हो या फिर कोई भी सजेशन हो तो नीचे कमेंट बॉक्स में आप मुझे बता सकते हो। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर करना, और अगर आप मेरे चैनल पर नए हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ पास वाला जो बेल आइकन है उसको भी आप दबा दीजिए। फिर मिलता हूँ मैं एक और एक्साइटिंग नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए thank you and good bye.